जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Army Wallah पे। तो जितने हमारे फौजी भाई जुड़ रहे हैं सेशन के साथ, तो सेशन को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको रोजाना शाम के सात बजे इसी तरह का प्रैक्टिस सेशन मिलता रहेगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे है, आपको दिए जाते हैं दोस्तों टॉप थर्टी क्वेश्चन, जिसमें आपको बताना होगा कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चन सही करे, आप लोगों ने कितना स्कोर किया। लास्ट में दिया था आपको होमवर्क का क्वेश्चन, जिसको ऑफलाइन कमेंट बॉक्स बॉक्स में आपको आंसर करना रहता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है कि हिंदी लिपि, हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? पाली है, संस्कृत है, देवनागरी है या फिर भोजपुरी है, या फिर भोजपुरी है। दोस्तों जल्द ही आपकी साइंस की मैराथन आने वाली है, तो आप लोग उसके लिए तैयार रहिएगा। हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? तो क्या होगा आपका? Devanagari is the right answer, option C. तो जितने भी ऑप्शन सी को कर रहे हैं उनका सभी का करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाइटिंगेल ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? नाइटिंगेल ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? मदर टेरेसा, सरोजिनी नायडू, लता मंगेशकर या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। प्यारे साथी सभी लोग इसका आंसर करेंगे कि नाइटिंगेल ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, तो सरोजिनी नायडू दोस्तों राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन क्या होगा? बी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तरफ बिना देरी किए हुए। क्वेश्चन नंबर जो कि थ्री आपके स्क्रीन पे है। क्वेश्चन दोस्तों सिंपल सा रिपीटेड क्वेश्चन है, आप लोग इसका आंसर फटाक से कर देंगे कि मध्य रात्रि का सूर्य किसे कहा जाता है? मध्य रात्रि का सूर्य किस देश को कहा जाता है? स्विट्जरलैंड को, जापान को, न्यूयॉर्क को या फिर नॉर्वे को, या फिर नॉर्वे को। तो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? Norway is the right answer, option D. बात करें दोस्तों नॉर्वे की राजधानी, तो नॉर्वे की राजधानी क्या है? ओस्लो है, आप लोग याद रखेंगे ओस्लो जो किसकी क्या है? राजधानी है। अब बात करें इसका मुद्रा क्या है, तो क्या होगी आपकी? नॉर्वेजियन, नॉर्वेजियन, नॉर्वेजियन क्रोन इसकी क्या है दोस्तों? मुद्रा है, आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि पंचतंत्र के लेखक कौन हैं? पंचतंत्र के लेखक कौन हैं? जयशंकर, बाणभट्ट, चंद्रवरदाई या फिर विष्णु शर्मा, या फिर विष्णु शर्मा। सभी साथी इसका आंसर करेंगे और सेशन को लाइक शेयर भी करते रहेंगे। पंचतंत्र के लेखक कौन हैं? तो आपका राइट आंसर रहेगा विष्णु शर्मा, यानी कि ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है कि चंगेज खान के आक्रमण के समय दिल्ली का राजा कौन था, यानी कि दिल्ली का शासक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, अकबर या फिर शाहजहां, या फिर शाहजहां। सभी साथी इसका आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच का। चंगेज खां के आक्रमण के समय दिल्ली का राजा कौन था? तो राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन बी इल्तुतमिश का आपका राइट आंसर रहेगा, जो कि इल्तुतमिश किस वंश से थे? तो गुलाम वंश, आप लोग याद रखेंगे गुलाम वंश से जो कि थे कौन? तो इल्तुतमिश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिजोरम की राजधानी क्या है? मिजोरम की राजधानी आपको बताना है, इम्फाल है, शिलांग है, देहरादून है या फिर आइजोल है, या फिर आइजोल है। मिजोरम की राजधानी क्या है?
तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा Aizawl is the right answer option D. Option D वाले जितने भी साथी हैं, जितने भी हमारे फौजी भाई ऑप्शन डी को कर रहे हैं, उनका सभी का करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहू किस राज्य का परंपरागत नृत्य है? बिहू किस राज्य का परंपरागत नृत्य है? पंजाब का, असम का, बिहार का या फिर उत्तर प्रदेश का? या फिर उत्तर प्रदेश का? तो राइट आंसर रहेगा असम आपका करेक्ट आंसर रहेगा। असम वाले जितने भी साथी हैं कि बिहू जो कि असम राज्य का परंपरागत नृत्य है, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? त्रिगबेली, बोनमून, डेट हैमर या इनमें से कोई नहीं? या इनमें से कोई नहीं। तो बात करें दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले अध्यक्ष थे जो कि त्रिगबेली आपका राइट आंसर रहेगा, त्रिगबेली आपका राइट आंसर रहेगा। वर्तमान में पूछे तो आपके एंटोनियो गुटेरेस आपका राइट आंसर रहेगा। क्या होगा जो कि आपके वर्तमान है एंटी एंटीनियो एंटीनियो गुटेरिस गुटेरिस जो कि क्या है वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? सात मार्च, सात अप्रैल, पच्चीस जून या फिर आठ अक्टूबर को, या फिर आठ अक्टूबर को विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर रहेगा सात मार्च को, जो कि विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। दोस्तों डॉक्टर दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको एक जुलाई को क्या मनाया जाता है? एक जुलाई को डॉक्टर डे मनाया जाता है, आप लोग याद रखेंगे। स्वास्थ्य दिवस सात मार्च और डॉक्टर डे एक जुलाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में गोवा, भारत ने गोवा को पुर्तगाल से कब आज़ाद करवाया था? भारत ने गोवा को पुर्तगालियों से कब आज़ाद करवाया था? उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ पैंतीस या उन्नीस सौ इकसठ में, या फिर उन्नीस सौ इकसठ में। तो राइट आंसर क्या रहेगा कि भारत ने गोवा को पुर्तगालियों से उन्नीस सौ इकसठ में आज़ाद करवाया था, आप लोग याद रखेंगे। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय वनस्पति उद्यान किस शहर में स्थित है? राष्ट्रीय वनस्पति उद्यान किस शहर में स्थित है? लखनऊ, मुंबई, दिल्ली या फिर देहरादून, या फिर देहरादून। सभी साथी एक बार इसका आंसर करेंगे और अपना लास्ट में स्कोर जरूर बताएं कि आप लोगों ने तीस में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका राइट आंसर दोस्तों क्या होगा? राष्ट्रीय वनस्पति उद्यान कहाँ पे स्थित है? लखनऊ जो कि स्थित है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर रहेगा, लखनऊ आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की सबसे बड़ी सिंचाई नहर कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी सिंचाई नहर कौन है? सरहिंद नहर, यमुना नहर, इंदिरा गांधी नहर या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो बात करें दोस्तों भारत की सबसे बड़ी सिंचाई नहर कौन सी है? तो इंदिरा गांधी नहर आपका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन सी। तो ऑप्शन सी वाले जितने भी साथी हैं उनका सभी का राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रथम प्रथम एशियाई खेलों का आयोजन उन्नीस सौ इक्यावन में कहाँ पर हुआ था? प्रथम एशियाई खेलों का आयोजन जो कि उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में कहाँ पर हुआ था? टोक्यो, काठमांडू, न्यू दिल्ली या फिर बीजिंग, या फिर बीजिंग। तो राइट आंसर रहेगा आपका क्वेश्चन नंबर चौदह का New Delhi, option C correct answer रहेगा। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य साम्राज्य का समकाल था। मौर्य साम्राज्य का समकाल था दो सौ तिहत्तर बीसी से लेकर एक सौ चौरासी बीसी तक, तीन सौ बाईस बीसी से एक सौ सतासी बीसी तक, या फिर दो सौ तिहत्तर बीसी से एक सौ छिहत्तर बीसी, या छियालीस एडी से एक सौ छिहत्तर एडी। एक बार आप लोग इसका आंसर करेंगे तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा तीन सौ बाईस से तीन एक सौ सत्तासी ए डी। आपको कहीं पे एक सौ पचासी ए डी भी मिल सकता, बी सी मिल सकता है, सॉरी, तो आपका एक सौ, तीन सौ बाईस से, तीन सौ बाईस से एक सौ पचासी बी सी तक भी मिल सकता है। तो आपका राइट आंसर क्या रहेगा? तीन सौ बाईस ए बी सी से एक सौ सत्तासी बी सी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप आपके यहाँ दोस्तों जी एस के क्वेश्चन स्टार्ट चुके हैं। जी एस के आपका यहाँ से क्या है, स्टार्ट है। क्वेश्चन है आपका कि विद्युत का एसआई मात्रक है, विद्युत का एसआई मात्रक है, जूल है, एम्पियर है, कूलाम है या फिर वाट है, या फिर वाट है। सभी साथी इसका आंसर करेंगे। तो राइट आंसर रहेगा कि विद्युत का एसआई मात्रक क्या होगा, तो ampere is the right answer, option B. Option B क्या होगा, करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है कि सिस्मोग्राफ का उपयोग क्या मापने के लिए किया जाता है? सिस्मोग्राफ का उपयोग क्या मापने के लिए किया जाता है? भूकंप, विद्युत धारा का प्रवाह, हृदय गति या फिर रक्तचाप, या फिर रक्तचाप। तो राइट आंसर रहेगा सिस्मोग्राफ का उपयोग जो कि भूकंप मापने के लिए किया जाता है। ऑप्शन ए क्या करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है कि हमारे शरीर में स्नायु क्या जोड़ते हैं? हमारे शरीर में स्नायु क्या जोड़ते हैं? मांसपेशी से हड्डी को, मांसपेशी से मांसपेशी को, हड्डी से हड्डी को, या फिर मांसपेशी से चमड़ी को, या फिर मांसपेशी से चमड़ी को। तो राइट आंसर रहेगा कि हमारे शरीर में स्नायु जो कि हड्डी से, जो कि हड्डी को जोड़ते हैं, बोन टू बोन को जोड़ते हैं। ऑप्शन सी वाले सभी साथी राइट रहेंगे। अगला क्वेश्चन है कि मोटर कार की हेडलाइट में कौन सा दर्पण प्रयोग किया जाता है? मोटर कार की हेडलाइट में कौन सा दर्पण प्रयोग किया जाता है? काला, साधारण, उत्तल या फिर अवतल, या फिर अवतल। तो राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आपका ऑप्शन डी कॉन्केव मिरर, जो कि आपका राइट आंसर रहेगा। अवतल आपका, अवतल जो कि क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव की सबसे, डैश मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। डैश मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है लीवर, दिल, किडनी या फिर फेफड़ा, या फिर फेफड़ा। सभी साथी एक बार इसका आंसर करेंगे, क्या रहेगा कि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो यकृत आपका राइट आंसर रहेगा आपका, जो कि क्वेश्चन नंबर जो कि बीस का राइट आंसर क्या रहेगा आपका, liver is the right answer option A.
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका इक्कीस। क्वेश्चन इक्कीस नंबर क्या कह रहा है कि रेबीज किसके कारण होता है? रेबीज किसके कारण होता है? प्रदूषण, दूषित जल, कुत्ते के काटने से या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। रेबीज किस कारण होता है? तो रहेगा कुत्ते के काटने से होता है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर रहेगा, कुत्ते के काटने से जो कि रेबीज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेलगाड़ी के अचानक रुकने पर आदमी गिर जा गिरता है। रेलगाड़ी के अचानक रुकने पर आदमी गिरता है, ऊपर की ओर, नीचे की ओर, आगे की ओर या फिर पीछे की ओर, या फिर पीछे की ओर। तो राइट आंसर रहेगा कि रेलगाड़ी के अचानक रुकने पर आदमी गिरता है आगे की ओर। ऑप्शन क्या होगा? सी करेक्ट आंसर रहेगा, forward is the right answer. Next question है कि ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत है। ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत आपको बताना है, बैटरी, सौर ऊर्जा, बिजली या फिर घर्षण, या फिर घर्षण। ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत क्या है? तो सभी को पता होगा, ऑप्शन बी क्या होगा, sunlight is the right answer, सौर ऊर्जा आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही है? निम्न में से कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही है? A positive, A B positive, B positive या फिर ओ पॉजिटिव, या फिर ओ पॉजिटिव। तो राइट आंसर रहेगा ए बी आपका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर रहेगा। अगर सर्वदाता की बात करें दोस्तों तो ओ पॉजिटिव आपका क्या होगा? सर्वदाता रक्त समूह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थर्मामीटर में कौन सा पदार्थ प्रयोग किया जाता है? थर्मामीटर में कौन सा पदार्थ प्रयोग किया जाता है या प्रयोग होता है? पारा, पानी, तेल या फिर लोहा। थर्मामीटर में कौन सा पदार्थ प्रयोग होता है? तो पारा is the right answer, mercury वाले जितने भी साथी हैं सभी का करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से क्या हृदयघात का कारण है? हृदयघात का कारण है रक्त यूरिया, रक्त शर्करा, रक्त प्रोटीन या फिर कोलेस्ट्रॉल, या फिर कोलेस्ट्रॉल। तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा हृदयघात का कारण क्या है? तो cholesterol is the right answer, option D. Next question है कि कार्बन एवं हाइड्रोकार्बन के यौगिक को क्या कहते हैं? कार्बन एवं हाइड्रोकार्बन के यौगिक को क्या कहते हैं? शर्करा, कार्बन यौगिक, हाइड्रोकार्बन या हाइड्रो कार्बोहाइड्रेट या फिर कार्बोहाइड्रेट। तो hydrocarbon is the right answer, option C. जितने भी साथी ऑप्शन डी सी को कर रहे हैं उनका सभी का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है कि सोडियम का रासायनिक चिन्ह क्या है? सोडियम का रासायनिक चिन्ह क्या है? N U, S O, S D या फिर एन ए या फिर एन ए। सभी साथी इसका आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का राइट आंसर रहेगा एन ए, यानी कि आपका क्या होगा? Sodium is the right answer, option D. Next question है question number twenty nine, sulphuric अम्ल है। सल्फ्यूरिक अम्ल है H N O three, H C L या फिर H two S O three या फिर H two S O four या फिर H two S O four. तो सल्फ्यूरिक अम्ल डैश क्या है? तो आपका राइट राइट आंसर होगा H two S O four, यानी कि ऑप्शन क्या होगा, डी करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? तांबा, गोल्ड, टिन या फिर एल्यूमिनियम या फिर एल्यूमिनियम। सभी सभी साथी इसका आंसर होमवर्क में करेंगे। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। जो भी कमी है आप लोग जरूर बताइए कि ये सर ये कमी है, तो उसको दूर करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।